नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का win IAS के यूट्यूब चैनल में। यहाँ पर हम लोग डिस्कस करते हैं करंट अफेयर से related very very important points. इन पॉइंट्स में से कभी भी किसी भी एग्जामिनेशंस में आपके सामने क्वेश्चन आ सकता है, सो वीडियो पूरा ध्यान से देखिएगा। हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं हमारे करंट अफेयर सेक्शन का very important point segment. The very first point we will discuss here is about MSME, micro small and medium enterprises. अभी निर्मला सीतारमन जी ने आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत जो आर्थिक पैकेज घोषित किया है 21 लाख करोड़ का, उसमें एमएसएमई की डेफिनेशन में बदलाव कर दिया गया है। आज से पहले एमएसएमई की टर्नओवर लिमिट 50 करोड़ तक हुआ करती थी, लेकिन उसको चेंज करके अब 200 करोड़ की कर दी गई है। इसका मतलब जो भी इंडस्ट्रीज 200 करोड़ तक के टर्नओवर करेगी उनको एमएसएमई सेगमेंट में रखा जाएगा। एमएसएमई सेगमेंट में फर्दर जो कैटेगरी बनी हुई है वो आपकी 1 करोड़ से 5 करोड़ तक के टर्नओवर वाले को माइक्रो या सूक्ष्म इंडस्ट्री कहा जाएगा। 5 से 50 करोड़ वाली इंडस्ट्रीज को स्मॉल और 50 से 200 करोड़ वाली इंडस्ट्रीज को मीडियम कैटेगरी में रखा गया है। सीतारमन जी ने और भी काफी सारे मेजर्स अनाउंस किए एमएसएमई को लेकर के। 3 लाख करोड़ का लोन भी उन्होंने अप्रूव किया है for MSME, backed by the government guarantee, मतलब कि उसमें गारंटी भी किसकी होगी, गवर्नमेंट की होगी। तो ये तो थे एमएसएमई से रिलेटेड काफी सारे पॉइंट्स जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट हम लोग प्रोसीड करते हैं जैव विविधता दिवस। नेक्स्ट हमारा डिस्कशन पॉइंट होगा international day of biological diversity. ये आपका प्रत्येक वर्ष 22 मई को मनाया जाता है। 22 मई को संयुक्त राष्ट्र संघ यूएनओ, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन द्वारा 22 मई को जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। इस बार की जो थीम थी वो आपकी थी हमारे समाधान प्रकृति में है, our solutions are in nature. आपको डेट याद रखना है 22 मई एंड आपको याद रखना है इसका theme our solutions are in the nature. UN secretary general का नाम भी आप यहाँ पे याद रख सकते हैं, एंटोनियो गुटेरस, ये आपको नाम यहाँ पर रिमेंबर करना है। नेक्स्ट हम लोग आगे देखते हैं, कर्नाटक के बेंगलुरु में बाईस, 20 मई को एक supersonic profile IAF, Indian air force जो आपका होता है आईएएफ, इन्होंने एक विमान को उड़ाया और वहां से सोनिक बूम, सोनिक बूम मतलब ऐसी वेव्स जनरेट हुई जिसकी स्पीड साउंड की स्पीड से भी ज्यादा थी। ये जैसा कि आपको डायग्राम में यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ये इस तरह के सोनिक बूम बेंगलुरु में आईएएफ के टेस्ट के दौरान देखा गया। सोनिक बूम से आपको सिर्फ एक चीज यहाँ पे याद रखना है कि ऐसी वेव्स या ऐसे स्पीड जो साउंड की स्पीड से ज्यादा है उसको हम लोग कहेंगे सोनिक बूम। यह भी हाल ही में कर्नाटक में देखा गया या कर्नाटक में आईएएफ के टेस्ट के दौरान इसको ऑब्जर्व किया गया। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, जापान में उद्योग जगत के नेताओं द्वारा हंको, हंको यहाँ पर एक इस तरह की यहाँ पर आपको डायग्राम में दिखाई दे रहा है, ये पुरानी ओल्डन वुडन सील हुआ करती थी जो किसी भी बिजनेसेस में किसी भी फाइल के अप्रूवल के लिए लगाना जरूरी समझा जाता था। लेकिन अभी कोविड नाइनटीन की इस पेंडेमिक में जापान की इंडस्ट्री में उद्योग जगत ने डिमांड की है कि अंको या हंको की परंपरा को छोड़ा जाए। हंको परंपरा छोड़ने से उन्हें काफी मदद मिलेगी वर्क फ्रॉम होम में, क्योंकि इसको फिजिकली हमको ले जाकर के लगाना होता था। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं लेस इन्वेजिव सर्फेक्टेंट एडमिनिस्ट्रेशन। ये एक तरह का लीसा टेस्ट हुआ। LISA is one of the test जो आपको न्यूबॉर्न अनमेच्योर्ड बेबी होते हैं उनकी रेस्पिरेटरी डिजीजेस से संबंधित ट्रीटमेंट के लिए इस पर्टिकुलर टेस्ट को यूज किया जाता है। तो यहाँ पर आपको सिर्फ एक चीज याद रखना है, और यह भी राजस्थान के जयपुर में, पर्टिकुलरली जयपुर में, राजस्थान के जयपुर में इसको सफलतापूर्वक इसका यूज किया गया। यहाँ पर ध्यान रखने के लिए सिर्फ एक चीज आपके लिए, लीसा का फुल फॉर्म आपको याद रखना है जो कि होता है less invasive surfactant administration. Next point पे हम लोग प्रोसीड करते हैं। दक्षिण अंडमान द्वीप की एक स्थानिक ताड़ प्रजाति, हाँ ये एक पाम का यहाँ पर स्पीसीज है जिसका नाम है पिनांगा अंडामेनेसिस। ये जो आपको यहाँ पर डायग्राम में दिखाई दे रहा है, पिनांगा अंडामेनेसिस आईयूसीएन की रेड लिस्ट में शामिल था। रेड लिस्ट में गंभीर रूप से लुप्त यानी कि क्रिटिकली एंडेंजर्ड की सिचुएशन में था। आईयूसीएन ने एक लिस्ट बना रखी है, रेड लिस्ट, जिसमें ऐसी प्रजातियों को शामिल किया गया है जो क्रिटिकली एंडेंजर्ड है या जिनकी बहुत ही कम मात्रा में स्पीसीज बची हुई है। तो इसी तरह का ये पिनांगा अंडामेनेसिस यहाँ पर याद रखना है आपको कि आईयूसीएन की रेड लिस्ट में शामिल है। और ये कहां पर पाया जाता है तो ये आपको ध्यान रखना है, Mount Harriet National Park, Mount Harriet National Park में पाया जाता है जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। ये देखिए यहाँ पर अंडमान निकोबार द्वीप समूह और यहाँ पर आपका कहीं पर ये माउंट हेरियट नेशनल पार्क होगा। याद रखने के लिए चीजें, आईयूसीएन की रेड लिस्ट में जो इसका नाम है Pinanga andamanensis, Mount Harriet National Park की स्पीसीज है। माउंट हेरियट 383 मीटर का यहाँ की तीसरी सबसे ऊंची चोटी है अंडमान निकोबार द्वीप समूह की। ये आपको याद रखना है माउंट हेरियट, जो कि माउंट हेरियट नेशनल पार्क के अंतर्गत ही आती है। और भी अगर चोटियों के नाम यहाँ पर देखे जाए तो सेडल पिक यहाँ पर सबसे ऊंची चोटी होगी आपकी जो 732 मीटर है, और माउंट थुलियर 568 मीटर की सेकेंड हाईएस्ट पीक यहाँ पर है। तो माउंट हेरियट नेशनल पार्क में Mount Harriet, Saddle Peak and Mount Thuillier आपको याद यहाँ पर रखना है। प्रोसीड करते हैं हमारे अगले पॉइंट पे।
ताडोबा अंधारी टाइगर रिजर्व, हाँ अभी यहाँ पर तादो, ता, ताडोबा अंधारी टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र के चंद्रपुर जिले में स्थित है। महाराष्ट्र के चंद्रपुर जिले में स्थित है और ये महाराष्ट्र का सबसे पुराना और सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। यहाँ पर ताडोबा नेशनल पार्क का नाम है और अंधारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ये आपको ध्यान में रखना है। और ये टाइगर रिजर्व भी है, ताडोबा अंधारी टाइगर रिजर्व। ये अभी लेटेस्ट में यहाँ के टाइगर रिजर्व को लेकर के न्यूज में था। इसके बाद हम लोग देखते हैं प्रतिवर्ष 16 मई को विश्व भर में यूनेस्को द्वारा अंतरराष्ट्रीय प्रकाश दिवस मनाया जाता है। यूनेस्को का फुल फॉर्म सबसे पहले यहाँ पर ध्यान रखिए, United Nations Educational Scientific Cultural Organisation. इस पर्टिकुलर यूएनओ के बॉडी के द्वारा यहाँ पर काफी सारे एजुकेशनल, साइंटिफिक और कल्चरल प्रोग्राम्स लॉन्च किए जाते हैं। तो यहाँ पर ये प्रकाश दिवस साइंटिफिक प्रोग्राम माना जाएगा, क्योंकि लाइट से संबंधित जितने भी आपके साइंस की डिस्कवरी होती है उसी को याद करने के लिए या उनको रिस्पेक्ट करने के लिए ही यहाँ पर प्रतिवर्ष 16 मई को विश्व भर में यूनेस्को द्वारा अंतरराष्ट्रीय प्रकाश दिवस मनाया जाता है। ये आपको यहाँ पर यूनेस्को का फुल फॉर्म याद रखना है और 16 मई को प्रकाश दिवस मनाया जाता है, ये आप याद रख सकते हैं। इसके अलावा हम लोग बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट पे। हाल फिलहाल कोविड नाइनटीन के दौरान काफी प्रवासी मजदूर एक जगह से दूसरी जगह जाने लगे। इसी के चलते मध्य प्रदेश में बड़ी एक सराहनीय कदम उठाया गया जिसका नाम चरण पादुका रखा गया। चरण पादुका मध्य प्रदेश से होकर गुजरने वाले प्रवासी मजदूरों के लिए मध्य प्रदेश द्वारा शुरू किया गया एक अभियान है। इसमें जो मजदूर पैदल चल रहे थे, जिनके पास कोई भी चप्पल नहीं थे, उनको यहाँ पर चप्पल वितरित किए गए, जैसा कि यहाँ पर आपको दिख रहा है। इंदौर के राव पुलिस स्टेशन से इसकी शुरुआत की गई। बढ़ते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। 16 मई 2020 को सिक्किम ने 45वां स्थापना दिवस मनाया। सिक्किम, सिक्किम यहाँ पर सेवन सिस्टर्स के पास में, जैसा कि आपको यहाँ पर इमेज में दिखाई दे रहा है, ये सेवन सिस्टर्स है आपकी इधर, यहाँ पर इसके पास में यहाँ पर ये सिक्किम स्टेट है। सिक्किम स्टेट 1975 के बाद या 1975 को इंडिया में शामिल हुआ। 1975 के पहले क्या था वहां पर? वहां पर चोग्यल शासन, चोग्यल राजाओं का शासन था। लेकिन 1975 में वहां पर एक रेफरेंडम करवाया गया जिसमें लोगों ने इंडिया के पक्ष में वोट किया और उसके बाद से ये हमेशा या इस पर्टिकुलर राज्य पर इंडिया का अधिकार हो गया। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि ये 1975 के बाद सिक्किम इंडिया का एक इंटीग्रल पार्ट बना। तो इसने अपना 45th स्टेटहुड डे ऑफ सिक्किम मनाया कब? 16 मई 2020 को।
सिक्किम ने से हमें एक चीज और यहाँ पर याद रखना है कि जो सेवन सिस्टर्स है इनके नाम भी हमेशा हम लोगों को मैप में यहाँ पे ध्यान में रखना है। तो देखिए यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय एंड आसाम, ये सेवन सिस्टर्स के नाम आप बिल्कुल याद रखिएगा। इसके अलावा हम लोग चलते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट पे। भारत सरकार कोविड नाइनटीन के कारण प्रभावित हो रहे शैक्षिक वर्ष को सुचारू रूप से चलाने के लिए प्रधानमंत्री ई विद्या कार्यक्रम शुरू किया है। ये देखिए, प्रधानमंत्री ई विद्या कार्यक्रम किसके लिए? एजुकेशनल सेक्टर में, जो कि अभी कोविड नाइनटीन के कारण पूरी तरह से रुका हुआ है, वापस से रिवाइव करने के लिए प्रधानमंत्री ई शिक्षा ई विद्या का कार्यक्रम लॉन्च किया गया। इस कार्यक्रम में होगा क्या? इसके अंतर्गत 12 direct to home DTH channel चला जाएंगे। जैसे मान लीजिए फर्स्ट क्लास से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक के लिए डेडिकेटेड अलग-अलग चैनल चला दिए जाएंगे और जहां से बच्चे घर में रहकर ही एक से लगाकर बारहवीं तक की पढ़ाई घर में बैठ करके आराम से कर पाएंगे। कब तक? जब तक कि ये स्कूल नहीं चल जाते। उसके बाद भी चैनल तो चलते ही रहेंगे, लेकिन फिर ऑफलाइन जब स्कूल चल जाएंगे तो स्कूल में जाने लगेंगे बच्चे। आशा करते हैं कि जल्दी ही ये कोविड नाइनटीन का एरा खत्म होगा और जल्दी से हमारे बच्चे वापस खिलखिलाते हुए स्कूल में आने लगेंगे। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। यहाँ पर एक और पॉइंट आपको बता दिया जाए कि 12 मई 2020 को झारखंड की सोहराई खोवर पेंटिंग, यहाँ पर जीआई टैग से रिलेटेड ये क्वेश्चन बनेगा आपका। सोहराई खोवर पेंटिंग को अभी जीआई टैग का दर्जा हासिल हुआ है। ये कहाँ की है, ये आपको ध्यान में रखना है। ये सोहराई खोवर पेंटिंग है जो झारखंड के हजारीबाग जिले से संबंधित है। इसी तरह से तेलंगाना के तेलिया रुमाल, तेलंगाना के तेलिया रुमाल जो कि आपको यहाँ पर दिख रहा है, white red and black colour से मिलकर के बना होता है। एक कॉटन के कपड़े पर ये बनाया जाता है, स्पेशली कॉम्प्लिकेटेड इसकी कारीगरी होती है। इसको भी जीआई टैग दिया गया है। जियोग्राफिकल इंडिकेशंस रजिस्ट्री जो भारत की भौगोलिक संकेतक इकाई है, वो आपको जीआई टैग यहाँ पर प्रोवाइड करती है। तो यहाँ पर आपको दो पॉइंट हमेशा याद रखना है, सोहराई खोवर एंड तेलिया रुमाल, जिनको हाल ही फिलहाल जियोग्राफिकल इंडिकेशन का टैग मिला है। काश्मीरी केसर का भी हमने आपको पुरानी वीडियो में बताया था, और मणिपुर के ब्लैक राइस को भी जीआई टैग मिला था 2020 में, वो भी हमने आपको नेक्स्ट प्रीवियस वीडियो में बता चुके हैं। सो माय डियर फ्रेंड्स, इसी तरह के और भी काफी इंटरेस्टिंग पॉइंट्स आपके सामने हम लाते रहेंगे करंट अफेयर्स के सेक्शन से। अगर आपको लगता है कि सर इस पर्टिकुलर टॉपिक पे आप डिटेल में वीडियो बनाइए, तो आप पर प्लीज हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम लोग आप तक ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस लेकर के आते रहेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।